आज की समरी आपके लिए बहुत बड़ी ऑफर लाई है। आपने काफी सारी जगह पर सुना होगा कि एक खरीदे एक मुफ्त पाएं, लेकिन यहां पर आज हम आपको दे रहे हैं एक खरीदो तीन मुफ्त पाओ। हम यहां कुछ बेच नहीं रहे हैं, बस आपको ये बात रहे हैं कि आज हम एक ऐसी किताब के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें James Allen की चार ब्लॉकबस्टर किताबों को एक साथ बताया गया है। इसका नाम है बी योर ओन सनशाइन। वो चार किताबें हैं as a man thinketh, from passion to peace, man, king of mind, body and circumstances, foundation stones to happiness and success. आज के वीडियो में हम दो किताबों के बारे में जानेंगे। किताब एक, एज अ मैन थिंकेथ। एक, हमारे विचार और चरित्र। मनुष्य वस्तुतः वही है जो वह सोचता है, उसका चरित्र उसके सभी विचारों का पूर्ण योग है। जैसे एक पेड़ बीज से निकला है, तो इंसान का हर एक एक्ट विचारों के छुपे हुए बीज निकालता है और ये एक्ट बिना विचारों के संभव ही नहीं है। ये उन एक्ट्स के लिए भी होता है जिन्हें स्पॉन्टेनियस कहा जाता है। एक्ट विचारों का ब्लॉसम है और खुशी और दुख इसके फल हैं, तो इंसान अपने गार्डन में फूल खुद उगाता है। एक नेक और भगवान जैसा कैरेक्टर कोई एहसान या मौका का मामला नहीं है, बल्कि वो लगातार सही सोचने का एक नतीजा है। उसी तरीके से एक बुरा कैरेक्टर बुरे विचारों का परिणाम है। सही पसंद और सही विचार से इंसान डिवाइन परफेक्शन की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है और विचार के गलत एप्लीकेशन से वो राक्षस से भी नीचे गिर जाता है। एक इंसान ताकत, इंटेलिजेंस और प्यार से भरा और अपने विचार का भगवान है, इसके लिए उसके पास हर एक सिचुएशन की चाबी होती है और एक ऐसी एनर्जी होती है जिससे कि वो अपने आप को जैसा चाहिए वैसा बना सकता है। दो, अब जानते हैं हमारे विचार का हमारे हालात पर क्या असर पड़ता है। इंसान का दिमाग एक गार्डन जैसा है जिसे इंटेलिजेंटली उगाया भी जा सकता है, ये जंगली बनने के लिए छोड़ा भी जा सकता है, लेकिन इन दोनों में से जो भी हो, फायदा या नुकसान तो इंसान का ही है। अगर कोई भी काम के बीज दिमाग में नहीं डाले गए तो बहुत सारे बेकार के वीड्स वहां पर अपने आप उग जाएंगे और अपने जैसे और भी प्रोड्यूस करने लगेंगे। जैसे एक माली अपने प्लॉट को उगाता है, उसे सारे वीड्स से दूर रखता है और अच्छे फूल और फल उगाता है, उसी तरह हमें भी अपने दिमाग में से सारे गंदे वीड्स यानी अशुद्ध विचार निकलने होंगे और फूल और फल यानी शुद्ध विचार उगाने होंगे। ऐसा करके आपको ये पता चलेगा कि इंसान अपनी आत्मा का मास्टर माली है और अपनी जिंदगी का डायरेक्टर है। इंसान तब तक अपनी हालत में उलझा रहता है जब तक वो ये मानता है कि वो बाहरी परिस्थितियों का क्रीचर है।
लेकिन जब वो ये रियलाइज करता है कि उसके पास सारी क्रिएटिव पावर है और वो अपनी परिस्थितियों को कंट्रोल करता है तो वो अपना सही मास्टर बन जाता है। हर एक विचार के बीज, जिसे दिमाग में जाने दिया गया हो या खुद डाला गया हो, वो अपनी जड़ें वहाँ बनाना शुरू करता है और अपने तारीके के और प्रोड्यूस करता है। यानी आपके विचार आपके अवसर और परिस्थितियों को नियंत्रित करते हैं। अच्छे विचार अच्छे आते हैं, बुरे विचार बुरे फल देते हैं। अच्छे विचार और अच्छे कार्य कभी भी बुरे परिणाम नहीं उत्पन्न करते, बुरे विचार और बुरे कार्य कभी भी अच्छे परिणाम नहीं उत्पन्न कर सकते। ये बात तो सभी लोग जानते हैं कि अगर आप आम का पेड़ लगाएँगे तो आपको सेब नहीं मिलेंगे, लेकिन बहुत कम लोग इसे मेंटल और मॉरल दुनिया में समझते हैं। और इसलिए बहुत कम लोग इसके साथ काम करते हैं। तीन, अब जानते हैं हमारे विचार का हमारी सेहत और शरीर पर क्या असर पड़ता है। शरीर दिमाग का सर्वेंट है। वो दिमाग के सारे ऑपरेशंस को मानता है, चाहे उन्हें सोच समझ कर चुन लिया गया हो या ऑटोमेटिकली एक्सप्रेस किया गया हो। गलत विचार की वजह से शरीर में बीमारी बहुत तेजी से आती है। अच्छे विचार की वजह से वो जवानी और सुंदरता से भर जाती है। बीमारी और सेहत, हालात जैसे विचारों से आते हैं। बीमारी के विचार अपने आप को बीमार बॉडी के ज़रिए एक्सप्रेस करते हैं। जो लोग बीमारी के डर में रहते हैं, वो वही लोग हैं जिन्हें वो बीमारी होती है। टेंशन पूरी बॉडी को तोड़ सा देती है और उससे बीमारी के लिए खुला छोड़ देती है। मज़बूत, शुद्ध और खुशी के विचार शरीर को बनाते हैं। बॉडी एक नाजुक और प्लास्टिक इंस्ट्रूमेंट है जो बहुत जल्दी विचार पर प्रतिक्रिया करती है। अब वो विचार अच्छे हो या बुरे, बॉडी तो उन्हीं के तरह से रिस्पॉन्ड करती है। एक साफ़ दिमाग से एक साफ़ ज़िंदगी और साफ़ बॉडी आती है। एक बुरे और गंदे दिमाग से एक बुरी और करप्ट बॉडी आती है। डाइट में बदलाव उस इंसान को मदद नहीं करेगा, जो कि अपने विचार नहीं बदलेगा। जब एक इंसान अपने विचार को शुद्ध करता है तो वो ऑटोमेटिकली अशुद्ध खाने को चाहना छोड़ देता है। साफ़ विचार साफ़ आदतें बनाती है। लेखक कहते हैं कि वो एक ऐसी औरत को जानते हैं, जो कि छियानवे साल की हैं और उनके पास ब्राइट और मासूम चेहरा है, बिल्कुल जवान लड़कियाँ जैसा। वो ये भी कहते हैं कि वो एक आदमी को जानते हैं जो मध्यम आयु के हैं, लेकिन उनका पूरा चेहरा डल और सुस्त हो गया है।
एक परिणाम है मधुर और अच्छे विचार का, वही दूसरा परिणाम है असंतोष का। जैसे आपके कमरे में तब तक साफ हवा नहीं हो सकती जब तक आप खिड़की और दरवाजे को ना खुले और हवा को आने दें, वैसे ही आपके पास एक चमकदार चेहरा और मजबूत बॉडी तब तक नहीं हो सकती है जब तक आप खुशी और गुडविल के विचार अपने दिमाग में ना आने दें। चार, हमारे विचार और उद्देश्य। जब तक सोच को मकसद से लिंक ना किया जाए, तब तक कोई इंटेलिजेंट अकॉम्प्लिशमेंट है ही नहीं। जिन लोगों के पास जिंदगी में कोई सेंट्रल उद्देश्य नहीं होता, वो लोग चिंताएं, डर और परेशानियां में आसानी से फंस जाते हैं, जो कि उनको निराशा और नुकसान की तरफ लेकर जाता है। एक इंसान को अपने दिल में एक लेजिटिमेट मकसद रखना चाहिए और उसे पाने की कोशिश करनी चाहिए। इस उद्देश्य को अपने विचारों का केंद्रीय बिंदु बनाना होगा। ये उद्देश्य एक आध्यात्मिक विचार हो सकता है या कोई भौतिकवादी चीज हो सकती है, चाहे वो जो भी हो, आपको अपने विचारों को उस पर ध्यान केंद्रित करना है। आपको इस उद्देश्य को अपना सर्वोच्च कर्तव्य बनाना चाहिए और उस पर काम करना चाहिए और अपना समय फालतू की चीजों पर बर्बाद नहीं करना चाहिए। ये सेल्फ कंट्रोल और विचार के सही कंसंट्रेशन की रॉयल रोड है। अगर आप उस उद्देश्य को पूरा करने में विफल भी हो जाते हैं, तब भी कोई समस्या नहीं है, क्योंकि आपको ताकत मिलेगी, वही आपकी सच्ची सफलता है और आप एक नए पॉइंट से फिर से शुरू कर पाएंगे। अपना उद्देश्य तय करने के बाद आपको उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए मानसिक रूप से एक रास्ता बनाना होगा, न तो बाईं ओर और न ही दाईं ओर देखना है। शक और डर को पूरी तरीके से हटाना है, क्योंकि वो ऐसे तत्व हैं जो आपके प्रयासों को तोड़ देते हैं। शक और डर से कभी कुछ हासिल नहीं हुआ और ना ही कभी होगा। वो हमेशा फेलियर तक ली कर जाते हैं। उद्देश्य, ऊर्जा और मजबूत विचार, ये सब टूट जाते हैं जब संदेह और डर आता है। किसी चीज को करने की चाह हमें नॉलेज से आती है कि हम उसी चीज को कर सकते हैं, लेकिन शक और डर नॉलेज के सबसे बड़े दुश्मन हैं। जो शक और डर को जीत लेता है, वो असफलता को भी जीत लेते हैं। ऐसे इंसान के सारे विचार ताकत से जुड़े होते हैं और सारी मुश्किलों को समझ से पार कर लिया जाता है। पांच, अब हम बात करेंगे कुछ भी पाने के लिए विचार कितना जरूरी है। जो भी कुछ इंसान हासिल करता है और जो भी कुछ वो हासिल करने में विफल होता है, वो सीधा परिणाम है उसके विचारों का। एक आदमी की कमजोरियां और ताकत, पवित्रता और अशुद्धता उसी की है, ना कि किसी और की, और ये उसी ने लाई है।
उसकी हालत भी उसी की है और ना ही किसी और की। उसकी पीड़ा और उसकी खुशी अंदर से आती है, बाहर से नहीं। जैसा वो सोचता है, वैसा वो बनता है। एक इंसान तभी ऊपर उठ सकता है और हासिल कर सकता है जब वो अपने विचारों को उठाता है। वो अपने विचारों को उठाना करके सिर्फ कमजोर और दयनीय ही रह सकता है। यूनिवर्स लालची, झूठे लोगों को फेवर नहीं करता है, भले ही ऊपर से देखने में ऐसा लग सकता है, बल्कि सच है कि वो अच्छे लोगों की मदद करता है। युगों के सारे टीचर्स ने इसे अलग अलग तरीके से डिक्लेयर किया है और इसे जाने और प्रूफ के लिए एक इंसान को और सच्चा बनाना पड़ेगा और अपने विचारों को ऊपर उठाना होगा। सारे अचीवमेंट्स, चाहे बिजनेस में हो, इंटेलेक्चुअल या स्पिरिचुअल दुनिया में हो, सब डायरेक्टेड थॉट्स का ही रिजल्ट है। वो एक ही कानून में काम करते हैं और तरीका भी वही है, फर्क है तो बस पाने वाली चीज का। किताब दो, फ्रॉम पैशन टू पीस। एक सबसे पहले जुनून, पैशन। पैशन इंसान की जिंदगी का लोएस्ट लेवल है। कोई भी इससे नीचे नहीं जा सकता है। वासना, गुस्सा, अभिमान, लालच, बदला, झूठ बोलना, चोरी करना, जलना, ये सब पैशन के बल हैं। इस अंधेरी दुनिया में गलत लोग जीते हैं और मरते हैं। वो लोग ना ही शुद्धता की शांति को जान पाते हैं और ना ही उस डिवाइन लाइट की खुशी को एंजॉय कर पाते हैं जो उनके ऊपर हमेशा शाइन करती है। लेकिन समझदार लोग ऊपर देखते हैं। वो पैशन वर्ल्ड से संतुष्ट नहीं होते। वो शांति की ऊपर की दुनिया की तरफ अपने पैर बढ़ाते हैं। कोई भी पैशन से नीचे नहीं गिर सकता, लेकिन सब ऊपर उठ सकते हैं। इस सबसे निचली जगह पर, जहां और नीचे गिरना इम्पॉसिबल है, यहां से जो भी आगे जाने का ट्राई करता है, वो आगे ही जाता है। ये रास्ता हमेशा हाथों में है और आसानी से सुलभ है। यहां पर उस बंदे ने अपने आप एंट्री कर ली है जिसने मतलबीपन को ना बोल दिया है और जो अपने दिमाग के एलिमेंट्स को कंट्रोल करने का ट्राई कर रहा है। अगर आप बिना पैशन के शुरू करेंगे तो आपके पास कोई पावर ही नहीं होगी। पैशन पावर को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन अगर पावर को मिसडायरेक्ट किया जाए तो पावर खुशी के बजाय दुख पहुंचाती है। पैशन एक गेट है जो कि स्वर्ग के गेट को गार्ड करता है। वो मूर्ख लोगों के लिए बंद हो जाता है और समझदार लोगों को जाने देता है। अब आप सोच रहे होंगे, मूर्ख और समझदार लोगों में क्या फर्क है? मूर्ख वो है जो अपने विचारों का गुलाम है और जो पैशन के आवेगों में फंसा रहता है।
समझदार वो है जिसे अपने अज्ञान होने का पता है, जो मतलबी विचारों के खालीपन को समझता है और जो पैशन के आवेगों को मास्टर कर लेता है। दो, आकांक्षा, एस्पिरेशन। अपने अज्ञानता को पूरे तरीके से जानने से आत्मज्ञान की इच्छा आती है और तब दिल में जन्म लेती है आकांक्षा। आकांक्षा के पंखों में इंसान धरती से स्वर्ग में उठता है, अज्ञान से ज्ञान में उठता है और यहाँ से रोशनी की तरफ़ मूव करता है। आकांक्षा का मतलब स्वर्ग की चीज़ों को चाहना होता है, जैसे करुणा, पवित्रता, प्यार। और इच्छा का मतलब होता है धरती की चीज़ों को चाहना जैसे स्वार्थी संपत्ति, व्यक्तिगत प्रभुत्व और कामुक संतुष्टि, सेंशुअल ग्रेटिफिकेशंस। जैसे बिना पंख के कोई पक्षी उड़ नहीं सकता, वैसे ही बिना आकांक्षा के कोई भी इंसान अपना परिवेश से ऊपर नहीं उठ सकता। वो अपने पैशन का गुलाम है और इवेंट्स के बदलने से उसका मान उथल पुथल होता है। आकांक्षा का मतलब है कि एक इंसान अपने लो स्टेटस से असंतुष्ट है और एक हायर कंडीशन चाहता है। आकांक्षा सारी चीज़ें संभव करता है। वो उन्नति और खुशी के सारे दरवाज़ा खोल देता है। तीन, प्रलोभन, टेम्पटेशन। आकांक्षा एक इंसान को स्वर्ग में लेकर जा सकता है, लेकिन वहाँ पर रहने के लिए उसे अपने दिमाग को स्वर्ग की स्थितियों की आदत दिलानी पड़ती है। प्रलोभन यही काम करता है। प्रलोभन का मतलब है आकांक्षा से इच्छा पर वापस जाना। ये तब तक आकांक्षा को डराता है जब तक एक ऐसा बिंदु नहीं आ जाता जब इच्छा शुद्ध ज्ञान के पानी में पूरी तरीके से डूब जाए। सफलतापूर्वक जीतने के लिए एक इंसान को बुरे से बाहर आना होगा और अपने आप को प्रेजेंट करना होगा। और प्रलोभन की वजह से ही एक इंसान का बुरा बाहर आता है। आकांक्षा का मतलब होता है कि एक इंसान ने कम से कम ऊपर उठने का एक कदम लिया है और इसलिए वो पीछे भी आ सकता है। ये बैकवर्ड अट्रैक्शन का मतलब टेम्पटेशन होता है। प्रलोभन के तत्व अशुद्ध विचारों में होते हैं। चार, श्रेष्ठता, ट्रांसेंडेंस। जब एक इंसान टेम्पटेशन की डार्क स्टेज को पार कर लेता है तो वो एक संत बन जाता है। एक संत वो है जो सेल्फ प्योरिफिकेशन चाहता है, जो सेल्फ प्योरिफिकेशन के रास्ते को समझता है और जो अपने आप को परफेक्ट करने में लगा रहता है। लेकिन बुरा काम होने और अच्छाई को अंदर लेने की वजह से एक ऐसा समय आता है जब दिमाग में एक नया विजन, एक नई चेतना और आखिरकार वो एक नया इंसान बनता है। जब ये हासिल होता है तो एक संत सेज बन जाता है, यानी वो इंसानी ज़िंदगी से डिवाइन ज़िंदगी में पास हो जाता है। वो फिर से जन्म लेता है और उसके लिए एक्सपीरियंसेस के नए रास्ते शुरू होते हैं।
उसके पास एक नई पावर होती है और उसके लिए एक पूरा यूनिवर्स खुल जाता है। यह ट्रांसेंडेंस की स्टेज है, जैसे लेखक ट्रांसेंडेंट जिंदगी कहते हैं। जब टेंशन, डाउट और परेशानी खत्म हो जाती है, जब वासना और गुस्सा विचार में भरे नहीं होते, जब एक इंसान अपनी हालत के लिए किसी और को दोष नहीं देता है और जब सारे स्थितियों को अच्छा समझ जाता है क्योंकि वो कारण का परिणाम है, तब ट्रांसेंडेंस पाई जाती है। तब लिमिटेड पर्सनालिटी बाहर आती है, डिवाइन जिंदगी को जाना जाता है और एक इंसान बुरे से ऊपर उठता है और सब में अच्छाई देखी जाती है। डिवाइन कॉन्शियसनेस इंसान का एक इंटेंसिफिकेशन नहीं है, बल्कि ये चेतना का एक नया रूप है। ट्रांसेंडेंट जिंदगी पैशन से नहीं, बल्कि प्रिंसिपल्स से जी जाती है। उसमें एक इंसान इंपल्सेस में नहीं फंसा रहता है, बल्कि कानूनों का पालन करता है। जब एक इंसान पैशन में शामिल रहता है, तब वो अपने आप को काफी चीजों पर बर्डन करता है, लेकिन एक ट्रांसेंडेंट जिंदगी में ऐसा कुछ भी नहीं है। उसमें व्यक्तिगत हित यूनिवर्सल उद्देश्य की जगह हो जाते हैं। पांच, धन्यता, बीटिट्यूड। जब डिवाइन अच्छाई अभ्यास की जाती है तो जिंदगी खुशी से भर जाती है। खुशी एक अच्छे इंसान की नॉर्मल कंडीशन है। बाहर के हालात, परेशानियां जो कि दूसरे लोगों को सफरिंग लाकर देते हैं, वो उसकी खुशी को और ज्यादा बढ़ाते हैं, जिसकी जिंदगी खुशी से भरी है। ह्यूमन वर्च्यू खुद से भरी है, इसलिए उसमें दुख है। लेकिन डिवाइन वर्च्यू में से दुख हट जाता है और जिंदगी में सिर्फ खुशी भरी होती है। तो वो कौन से ट्रांसेंडेंट गुण हैं जिनके अंदर खुशी और आनंद है? वो हैं निष्पक्षता, इंसानी दिल और इंसानी एक्शंस में इतना ज्यादा गहराई से देखना जिससे एक इंसान की या एक पार्टी के साथ साइड लेना असंभव हो जाए। असीमित दयालुता सारे लोगों के लिए, जीवों के लिए, चाहे दुश्मन हो या दोस्त। हर वक्त और सारे हालात में परफेक्ट पेशेंस सा। दिमाग की स्टेनलेस शुद्धता, इसका मतलब सारे बुरे विचार और अशुद्ध कल्पना से आजादी। छह, शांति। जहां पैशन है वहां शांति नहीं है, जहां शांति है वहां पैशन नहीं है। लोग शांति के लिए प्रार्थना करते हैं, लेकिन पैशन से चिपके रहते हैं। नफरत और प्यार एक ही दिल में नहीं बह सकता। आत्मविजय के रास्ते से परफेक्ट शांति हासिल होती है। जिसने ये एहसास कर लिया है कि दुनिया का दुश्मन बाहर नहीं बल्कि अंदर है, कि अनियंत्रित विचार, भ्रम और मुश्किल का स्रोत हैं, वो इंसान अपने आप संत के रास्ते पर हैं।
अगर एक इंसान वासना और गुस्से को, नफरत और गर्व को, स्वार्थ और लालच को जीत लेता है तो वो अपने आप दुनिया जीत लेता है। अब शांति उसी के साथ रहती है। साफ दिल वाले लोगों के पास शांति होती है। वो उनके एक्शन में एंटर करती है, फिर उनकी लाइफ में।